Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं आर्किटेक्ट सुमन शुक्ला और आज मैं आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आई हूं जो कि होने वाली है terrace garden के ऊपर। अगर आप अपने फ्लैट में रहते हैं या आपका अपना घर है तो आप अपना आराम से एक terrace garden design कर सकते हैं। आपको बस जानना है कि क्या स्टेप्स हैं, क्या एलिमेंट्स आपको यूज़ करने हैं terrace garden design करने के लिए। तो सारी बातें, सारी चीज़ें डिटेल में हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे और जानेंगे कि क्या रिक्वायरमेंट आपको चाहिए होती है और बजट देखेंगे कि मिनिमम कितना बजट आपका लगता है terrace garden प्लान करने के लिए। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मैं आर्किटेक्ट सुमन शुक्ला और ये है Suman interior advisor channel. आप इसको सब्सक्राइब करें। मैं इस पर इंटीरियर रिलेटेड वीडियोस लेके आती रहती हूँ जिससे आप अपने घर को और अच्छा बेटर design कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। Terrace garden design करने के लिए सबसे बेसिक चीज़ तो सिंपल सी बात है, आपके पास terrace होना चाहिए। सबके पास terrace नहीं होता, जो अपार्टमेंट्स में रहते हैं वो terrace उनको नहीं मिलता है। सबसे ऊपर वाले फ्लोर वाले पर्सन एक बार को terrace वो अफोर्ड कर सकते हैं, बाय कर सकते हैं, बट बाकी लोगों के पास terrace नहीं होता तो वो लोग बालकनी design कर सकते हैं। इसकी वीडियो मैं नेक्स्ट पार्ट में लाऊंगी, आप उसे भी देख सकते हैं। बाकी जिनके पास अपना घर है वो लोग अपना terrace design कर सकते हैं। देखो, terrace design करने के दो तीन तरीके होते हैं और इसके एडवांटेजेस भी बहुत सारे होते हैं। अगर आप terrace पे अपना Garden design करते हैं तो क्या होता है, वो आपका हीट एब्जॉर्ब भी करता है, एक एक्टिविटी के लिए एक एरिया आपको मिल जाता है, इकोसिस्टम के लिए फ्रेंडली होता है, कार्बन को एब्जॉर्ब करता है जो हमारे एनवायरनमेंट में फैली होती है। तो terrace garden के बहुत सारे फायदे हैं, आपके खुद के लिए भी है और अपने एनवायरनमेंट के लिए भी होता है। Terrace garden design करने के लिए आपके पास दो तरीके होते हैं। एक आपका होता है नेचुरल terrace garden, दूसरा आपका होता है artificial terrace garden. देखिए, दोनों के दोनों केसेस में आपको रूफ के ऊपर वाटर प्रूफिंग तो जरूर करानी है अगर आप terrace garden प्लान कर रहे हैं, अदरवाइज वो सीलन प्रोवाइड करेगा और आपके नीचे वाली सीलिंग के ऊपर पानी आने लगेगा, जिससे आपका नीचे का पार्ट खराब हो जाएगा। तो बिना वाटर प्रूफिंग के आप वो terrace garden कभी भी मत प्लान करना, अदरवाइज ये आपको काफ़ी हार्मफुल पड़ेगा और काफ़ी मेंटेनेंस लगेगी इस पर। सेकेंड चीज़, नेचुरल जो आपका होता है terrace garden, उसमें आपकी जो ग्रास लगती है वो नेचुरल वाली आती है, उसको पूरा पूरा उसके ऊपर छत के ऊपर लगा दिया जाता है, जिसके ऊपर आप वॉक करते हैं, चलते हैं, तो वो आपके हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। पर सेम केस यही होगा कि उस ग्रास को मेंटेन करना, मतलब वो वापस से बड़ी होगी जैसी आपने पार्क में देखी होगी, उसको कट करना, उसको मेंटेन करना, उसको रिसाइजिंग करना काफ़ी मेंटेनेंस लगता है, आपको माली रेगुलर बेसिस पे चाहिए होगा। तो उस, ये नेचुरल terrace garden में थोड़ा सा मेंटेनेंस हाई होता है, कॉस्ट आपकी महंगी पड़ती है। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, आपके पास आ, पैसे की कोई बाउंडेशंस नहीं है, तो ही आप नेचुरल terrace garden के लिए जाइए। अगर आपको लगता है कि बहुत मेंटेनेंस है और हम इतना मेंटेन नहीं कर सकते हैं, तो आप artificial terrace garden के लिए जाइए। Artificial terrace garden में भी पूरी तरह वो आर्टिफिशियल नहीं होता, उसमें हम क्या करते हैं, दो तीन एलिमेंट्स का यूज करते हुए आर्टिफिशियल इफेक्ट क्रिएट करते हैं एंड साइड बाय साइड एक वेजिटेबल का पार्ट हम अलग जगह पे क्रिएट करते हैं, जैसे कि आपको पिक्चर में दिख रहा होगा। आर्टिफिशियल में अपनी आर्टिफिशियल ग्रास आती है, ये आ, मैंने बेल आइकन में आपको दे दिया, देख सकते हैं कैसी होती है।
इस ग्रास को आप अपने छत के ऊपर लगा सकते हैं अच्छे से और इसके साथ में आप अपना पेव्ड एरिया बना सकते हैं, एक सिटिंग एरिया बना सकते हैं जहाँ पे आप बैठ सकते हैं और साइड में एक पूरा एक अलग जोन में आप अपना वेजिटेबल वाला पार्ट बना सकते हैं जो कि आपको नेचुरल Garden वाला इफेक्ट देगा। तो दोनों को मिक्स करके अगर आप बनाते हैं तो ये बेस्ट होता है। इसमें इतनी मेंटेनेंस नहीं लगती है और इतना माली का भी रेगुलर यूज़ नहीं होता। वो दिन में अगर एक बार भी आके चला जाता है या फिर आपका हफ्ते में दो बार भी विजिट करेगा तो भी आपका ये Garden मेंटेन हो जाएगा। तो ये बेसिक दो डिफरेंस हो गए नेचुरल terrace garden में एंड आर्टिफिशियल terrace garden में। अब देखते हैं एलिमेंट्स क्या होते हैं कोई भी terrace garden design करने के लिए, क्या एलिमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं। देखो, अगर आप terrace garden design कर रहे हैं और काफ़ी लेविश सा terrace garden design कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको एक Terrace Bar या Outdoor Bar की रिक्वायरमेंट होगी। जब भी आपके घर में पार्टी होती है तो आप चाहेंगे कि गेस्ट ऊपर जाके आपके Garden में एंजॉय करें एंड you know that कि बार का क्या यूज़ होता है उसको यूज़ करें और उसके हिसाब से वहाँ का एनवायरनमेंट आप क्रिएट कर सकते हैं। सेकेंड आपका होता है outdoor sitting. Outdoor sitting is like बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आप terrace garden बना किस लिए रहे हैं? इसीलिए तो बना रहे हैं कि आप घर के अंदर ना बैठें, आप अपना इवनिंग का वक्त वहाँ पे बिताएं, अपने लोगों के साथ बातचीत करें, जिससे क्योंकि ऊपर पूरा खुला आसमान होता है, बड़ा सा एरिया देखने के लिए मिलता है, बंद कमरा नहीं होता है। तो Outdoor Sitting बहुत इंपॉर्टेंट है terrace garden के लिए। फिर pergola होता है या gazebo होता है, जैसा कि आपको पिक्चर के अंदर विजिबल हो रहा होगा। आप सारी पिक्चर्स देखते जाइएगा, इस आपका मैं एग्जाम्पल के साथ आपको बता रही हूँ। इस तरीके का होता है pergola या gazebo। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। ये कहीं पे भी अगर आप terrace में लगाते हैं तो देखने में अच्छा भी लगता है, इसके नीचे आप बैठ सकते हैं, इसको शीट से कवर भी कर सकते हैं और इवनिंग में अगर बारिश का टाइम है तो इसको बारिश के टाइम पे आप इंजॉय कर सकते हैं और ठंड में आप इसको इंजॉय कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें ब्लाइंड्स भी लगा सकते हैं और प्राइवेसी भी क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप कपल हैं, एज अ कपल आप छत पे कोई यूज़ करना चाहते हैं तो ब्लाइंड्स लगा के इसकी प्राइवेसी क्रिएट करके एक, एक अच्छा रोमांटिक माहौल भी आप क्रिएट कर सकते हैं pergola के साथ में as a new married couple. फिर उसके बाद Outdoor Furniture बहुत इंपॉर्टेंट होता है, चाहे वो आप नेचुरल terrace garden बनाएं चाहे वो आर्टिफिशियल terrace garden बनाएं। बिना फर्नीचर के ऑब्वियसली आप कहीं जाके ऐसी तो नहीं बैठ जाएंगे, आपको एक जगह चाहिए होगी जहाँ पे आप बैठ सकें। उसके बाद अगर आपका विंटर वाली जगह है, लाइक अगर आप शिमला में हैं और आप कश्मीर में हैं और वहाँ पे terrace garden बना रहे हैं, रूफ Garden बना रहे हैं, तो उस जगह पे आपको एक फायर प्लेस भी चाहिए होगा, क्योंकि इतना ठंडा एरिया होता है वहाँ पे आप बिना फायर प्लेस के तो बाहर नहीं बैठ सकते हैं। आपको थोड़ा सा फायर प्लेस वाला एरिया चाहिए होगा। ऑल्दो वहाँ पे जब बहुत विंटर होती है तो वहाँ पे terrace garden work नहीं करेगा, वहाँ जाके एंजॉय नहीं करेंगे। दूसरा क्या होता है, Outdoor Waterfalls होती हैं। मैं आपके ये पिक्चर दिखा देती हूँ, आप समझ जाएंगे। बहुत बार आप दीवार होती है, दीवार के साथ में आप वाटरफॉल बना सकते हैं, एक बीच में माउंट फाउंटेन सा भी क्रिएट कर सकते हैं, कहीं पे थोड़ी सी वाटर बॉडी क्रिएट कर सकते हैं जो थोड़ा सा आपको नेचुरल और हिल स्टेशन टाइप वाला लुक देगा।
तो वो भी बड़ा अच्छा लगता है। वो बैठ, जब वहाँ पे आप बैठेंगे तो एनवायरनमेंट ही आपको बहुत अच्छा लगेगा। पर ये मेंटेनेंस खाते हैं, इसमें मेंटेनेंस में काफ़ी खर्चा आता है। फिर वर्टिकल Garden का आप यूज़ कर सकते हैं। वर्टिकल Garden इज़ लाइक आपका एक वॉल कोई पर्टिकुलर एरिया आ रहा है, वहाँ पे अपने वर्टिकल अपने आर्टिफिशियल हमारे एलिमेंट्स आते हैं। मैं इसकी वीडियो नेक्स्ट पार्ट में लेके आने वाली हूँ, क्या एलिमेंट्स होते हैं, उसको कैसे लगा सकते हैं। तो वो भी एक अच्छा लुक देता है और एक अच्छा एरिया क्रिएट करेगा जहाँ पे आपको बहुत प्लीजेंट सा लुक आएगा अगर आप उस जगह पे बैठते हैं तो। फिर आ गया आपका आर्टिफिशियल ग्रास तो मैंने बता ही दिया था। आर्टिफिशियल ग्रास के बिना तो आपका terrace garden दिखेगा ही नहीं। अदरवाइज़ आप नेचुरल ग्रास पेव्ड करवाएँ, अदरवाइज़ आप आर्टिफिशियल ग्रास वहाँ पे लाके बिछा दें, बिना उसके तो आपको terrace garden का लुक नहीं आएगा, उस, उसको लगाने से ही लुक आएगा। तो आप देख सकते हैं कि terrace garden पे कैसे आप आर्टिफिशियल ग्रास लगा सकते हैं। फिर आपका कलर थीम भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है। अगर आप terrace garden भी बना रहे हैं ना तो लाइटिंग के साथ प्ले करना आपको आना चाहिए कि रात में जब लाइट का रोल बहुत अच्छा होता है। देखिए दिन में तो नॉर्मल ही होगा Garden, उसमें तो आप कोई चीज़ यूज़ नहीं कर रहे हैं, कोई कलर कॉम्बिनेशन नहीं, Garden Garden की तरह ही दिखेगा। पर जब नाइट होती है तो अगर आप मून लाइट यूज़ करते हैं और लाइट्स के साथ अगर आप प्ले करते हैं तो आपका Garden देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा। जैसे आप नीचे अगर मान लीजिए ग्राउंड पे आपने Garden बनाया होता तो आपने साइड में लाइटें लगाई होती हैं, उस तरीके की अगर आप लाइट लगाते हैं तो काफ़ी अच्छा लगेगा। आप pergola के ऊपर लाइट लगाते हैं काफ़ी अच्छा लगेगा। कुछ क्रिएटिव लाइटिंग्स को टांग देते हैं, हैंग कर देते हैं अपने terrace में लाके, तो वो बहुत अच्छा लगेगा। अगर आप अपना terrace garden प्लान करना चाहते हो और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कैसे प्लान करना है और आपके पास एक थॉट है कि आपको कि ऐसे ऐसे design करना है, तो आप, मैं नीचे एक नंबर दे देती हूँ, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप इसमें मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। जिससे क्या होगा, अब मैं आपकी इसमें हेल्प कर दूंगी। इसमें थोड़ा सा अमाउंट मैं चार्ज करूंगी, बहुत ज़्यादा ये अमाउंट नहीं होता है, मैं इसमें प्लान करके दे दूंगी। उसके अकॉर्डिंग आप चाहें तो अपना terrace garden प्लान कर सकते हैं। इन that case अगर आप चाहते हैं मुझसे एडवाइस लेना। इन चीज़ें यही है कि terrace garden प्लान करने का क्या तरीका होता है, आपको मैंने बता दिया। ये बेसिक एलिमेंट्स हैं। और अगर आपके पास घर है और या फ्लैट में आपको ऊपर की रूफ मिली है तो आप ज़रूर प्लान करो। एक आउटिंग हो जाती है, इवनिंग में बैठना हो जाता है, गेस्ट के साथ वहाँ पे घूमना हो जाता है और थोड़ा सा आपको शहर वाले एनवायरनमेंट में एक ग्रीन एनवायरनमेंट मिल जाता है। तो terrace garden अगर आप प्लान कर सकते हैं तो ज़रूर करिए, अपने घर को अच्छा बनाइए और अपने माइंड के लिए भी अच्छा होता है। Terrace garden का रोल खाली ये नहीं कि लोग आएंगे, गेस्ट आएंगे, उनको दिखावे के लिए चाहिए, वो एक अलग पार्ट है, पर ये आपके लिए भी अच्छा है। अगर वो होगा तो आप छत पे खुद ही घूमने जाएंगे, आपको terrace पे जाना अच्छा लगेगा, आपको वॉक करना अच्छा लगेगा। आप वहाँ चाहे तो जिम मशीनें भी लगा सकते हैं, उनके साथ भी अपना वर्कआउट कर सकते हैं। तो इस तरीके की चीज़ें घर में बनाने से आपका घर अच्छा लगता है। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा terrace garden क्या होता है। अगर कोई भी डाउट है आप नीचे कमेंट करिए, मैं आपको सारा आंसर्स दे दूंगी। और अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करिए, तभी आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और नेक्स्ट वीडियो मैंने आपको बताया है कि मैं वर्टिकल Garden के ऊपर लेके आने वाली हूँ, तो उसे ज़रूर देखिएगा। Thank you for watching.